So hello everyone, welcome back. This is Nishant Srivastava from the Lost Trader. तो गाइस ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, डायरेक्टली चलते हैं अपने पॉइंट पे। जैसा कि आप थंबनेल में देख सकते हो कि बड़े लॉसेस कैसे अवॉइड करें या फिर छोटे छोटे लॉसेस करके कैसे कट ऑफ करें, उसके बारे में अपन बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आज को अपन आज का मैं आपको पोजीशन दिखाता हूँ। मेरा टोटल आज तीन सौ छियानवे रुपये का लॉस है, ठीक है। दो दिन से आप देख रहे हो कि एक ही दिन प्रॉफिट हुआ था, वो भी छोटा सा और अभी आ, कल भी लॉस हुआ था और आज भी थोड़ा एकदम छोटा सा लॉस हुआ है। तो एक्चुअली मैं लॉस नहीं था, मैं कॉस्ट में एग्जिट कर रहा था, लेकिन क्योंकि मैं कॉस्ट में एग्जिट कर रहा था तो ये एग्जिट हो गया आ, मेरे को दो तीन पॉइंट, तीन चार पॉइंट के नीचे। तो ठीक है गाइस, तो अपन बात करते हैं। पहले तो मैं आपको बता दूं, कल जैसा कि मैं बोला था कि पैंतीस छः सौ के ऊपर मार्केट अगर जाता है तो अपने को एक अच्छा खासा मतलब एक एक रैली देखने को मिल सकती है। लेकिन आप देखो, अगर आप तीन मिनट चार्ट पे भी देखते हैं तो ये जैसे जितने बार ये पैंतीस छः सौ तोड़ा है, जैसे कि आप देख सकते हो ये पैंतीस छः सौ इसने यहाँ से तोड़ा, एक रैली दी, ठीक है। फिर यहाँ से फिर सेम रेंज में एंट्री करोगे तो यहाँ से भी रैली दी। लेकिन ये मार्केट में पैसा सिर्फ मनु मुंद्रा ही बना सकता है या हर्षद मेहता है, और कोई बना नहीं सकता। पता नहीं, मैं मतलब आपको एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, क्योंकि अगर आप लास्ट ईयर के मतलब न्यू ईयर के टाइम का भी लास्ट वीक देखोगे तो उसमें वॉल्यूम की बहुत कमी रहती है। और ऐसे हर फेस्टिवल वीक पे जो लोग हैं वो उतना अवॉइड करते हैं, जो बड़े ट्रेडर्स होते हैं, पोजिशनल ट्रेडर्स होते हैं, वो अवॉइड करते हैं ट्रेड करना। तो इस वजह से वॉल्यूम का बहुत कमी रहता है और जो मार्केट में जो मूव्स हैं वो मिलते नहीं हैं। तो तीन दिन कंटिन्यूसली कल मेरा लॉस हुआ छोटा सा, चार साढ़े चार पाँच हज़ार का। आज मेरा लॉस हुआ तीन सौ छियानवे रुपये का, परसों मेरे को प्रॉफिट हुआ था। तो ये जो पूरा वीक है ये किसी तरीके से पैसा बनाने का चांस दे ही नहीं रहा है। एक आध रैली आ जाती है, लेकिन मतलब जब लॉस की लिमिट ख़त्म ही हो गई है तो मैं कहाँ से ट्रेड करूँ, ठीक है। तो मैं आपको डायरेक्टली बताता हूँ कि किस तरीके से अपन बड़े लॉसेस को अवॉइड कर सकते हैं, क्या क्या चीज़ें हैं। जब मैंने लॉसेस किए हैं तो मैं उससे क्या क्या सीखा हूँ, उस हिसाब से मैं अपने जो भी आप लोग देख रहे हो, क्या पता आपको हेल्प हो जाए, तो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहली चीज़ जो अपने को समझनी है, जो मैंने भी जो हमेशा गलती की, वो है पोजीशन साइजिंग। इस पोजीशन साइजिंग सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है ट्रेड करने के लिए। जैसे कि एक एग्जांपल, आपके पास दस हज़ार रुपये है ना, और आप दो सौ रुपये के स्ट्राइक प्राइस में ट्रेड करते हो, ठीक है। तो अगर आप पचास क्वांटिटी उठाते हो ना, दो लॉट में भी ट्रेड करते हो ना, तो अगर आप दो सौ रुपये से मल्टीप्लाई करते हो पचास को, तो पूरे हंड्रेड परसेंट दस हज़ार रुपये फ़ंड का यूज़ होगा, ठीक है। तो दस हज़ार रुपये का फ़ंड यूज़ हुआ, और अगर आप मतलब इंटरडे ट्रेडर हो, ऑप्शन ट्रेडर हो, तो आप आठ से दस से बारह परसेंट का ही, मतलब अगर आप सही में ट्रेडिंग जानते हो तो दस से बारह परसेंट का ही आप लॉस लेना सही सही मानते होगे इस हिसाब से। तो अगर आप 20 पॉइंट का भी स्टॉप लॉस लगाते हो ना तो 50 इंटू बीस आपका हज़ार रुपये का लॉस बनता है, ठीक है। तो कैलकुलेटेड रिस्क बनता है आपके क्वांटिटी के हिसाब से। आपका टोटल फंड है दस हज़ार रुपये का और आपने पचास क्वांटिटी उठाई, तो हज़ार रुपये का जब आपको लॉस हो रहा है ना, तो आप ये देखो कि पहली चीज़ टोटल फंड का टेन परसेंट तो माइनस एक ट्रेड में ही हो जा रहा है, है ना। और अगर आप दो ट्रेड लेते हो और दूसरे में भी यही चीज़ हुआ तो आपका ट्वेंटी परसेंट तो माइनस हो गया। अब आपकी पहली चीज़ आप टेन परसेंट माइनस कर दिए, अब तो आपके पास पैसा ही नहीं है कि आप पचास क्वान्टिटी दोबारा उठा सको। उस वजह से आप छोटी स्ट्राइक प्राइस में जाओगे और वहाँ पे आपको प्रीमियम ज़्यादा देखने को मिलेंगे। आप बड़ी क्वांटिटी देखोगे कि मैं सौ क्वांटिटी उठा लेता हूँ, डेढ़ सौ उठा लेता हूँ, दो पॉइंट में पाँच पॉइंट में एग्जिट कर जाऊँगा, मेरा लॉस भी रिकवर हो जाएगा और सब कुछ हो जाएगा। तो पोजीशन साइजिंग बहुत बड़ा इशू है इस चीज़ में, लॉस करते हैं जो मोस्टली लोग। तो सबसे पहले अपने को पोजीशन साइजिंग यूज़ करना है। उसका सबसे अच्छा फंडा यही है कि आप थर्टी से फोर्टी परसेंट फंड का बस आप यूज़ करो। पहली चीज़, अगर दस हज़ार रुपये का फंड है तो चालीस परसेंट भी चार हज़ार रुपये बनते हैं। तो आप पहली चीज़ दस हज़ार रुपये हैं तो आप एक लॉट से ज़्यादा तो सोचो ही मत कि मैं एक लॉट से ज़्यादा ट्रेड करूँगा बैंक निफ्टी में, ऑप्शन ट्रेडिंग में। अगर आप दो सौ रुपये के स्ट्राइक प्राइस के हिसाब से भी चल रहे हो तो तीन सौ वाले में तो बात ही ख़त्म है। तो आप पहली चीज़ है यही है कि आप पोजीशन साइजिंग अपनी ठीक करो। अगर आपके फंड में लाख रुपए भी है ना तो उसका आप चालीस चालीस परसेंट यूज़ करो ना। चालीस परसेंट यूज़ करोगे, दो सौ दो सौ क्वान्टिटी उठेगा, दो सौ क्वान्टिटी उठेगा, आपका डेली चालीस से पचास पॉइंट का टारगेट रखोगे तो दस हज़ार रुपये का आपका मान लो प्रॉफिट बनता है अगर टारगेट अचीव हुआ तो। तो आप टेन परसेंट अपनी ग्रोथ कर रहे हो। ऐसे करके अगर आप चार दिन करते हो तो आपका जो कैपिटल ग्रोथ है वो होगा। पोजीशन साइजिंग सही नहीं रखोगे तो लॉस ही होगा। मैं भी बहुत बार यही चीज़ फेस किया हूँ, इसलिए मैंने भी बहुत सारे लॉसेस किए हैं, तो इस हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। दूसरी चीज़ और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है ना कि आपको पता ही नहीं है कि एंट्री कहाँ लेनी है। यार आप जानते ही नहीं हो कि ट्रेड करना कैसे है। कुछ लोग बिना किसी इंडिकेटर, बिना किसी चीज़ के, मतलब एक्चुअली में वो जानते नहीं है और पैसा ले आए। तो stockmarket में ट्रेडिंग में सबसे ज़रूरी चीज़ यही है कि पहले तो आप सीखो, उसके बाद आप सौ रुपये भी डालो। हाँ मैं मतलब मैं मेरा ये नहीं कहना कि आप पैसे डालना सही नहीं है, सौ रुपये भी डालो तो सीखो कैसे, आप लॉस करोगे तभी सीखोगे। लेकिन अगर आपको लॉस हो गया है ना तो आप सबसे पहले तो सीखो, कोई कोर्स लो, कोई स्ट्रेटजी सीखो, उसके बाद आप ट्राई करो। क्योंकि अगर आपको आप कहीं भी एंट्री लोगे ना, इधर उधर वीडियो देख लोगे ये वो, तो आपको लॉस ही होना है अल्टीमेटली। हो सकता है एक दिन दो हज़ार बना लोगे, चार हज़ार बना लोगे, लेकिन अल्टीमेटली उसको गवाओगे। अब आपने मोस्टली सुना होगा हर जगह से कि ninety percent, ninety five percent जो ट्रेडर्स हैं वो लॉस करते हैं। ये एक्चुअली में सच नहीं है। नाइन्टी फाइव परसेंट लॉस नहीं करते हैं, प्रॉफिट सब करते हैं, लेकिन घर नहीं ले जा पाते हैं। वो जो अपना पैसा है वो अपने बैंक अकाउंट तक ले ही नहीं जा पाते, क्योंकि जितना market से लेते हैं उतना अगले दिन दे आते हैं।
तो सबसे ज़रूरी चीज़ यही है, आपको मैंने बता दिया नंबर वन पॉइंट जो है वो है position sizing, number two point है आपका स्ट्रेटजी को कैसे आप डेवलप करते हो, और साइकोलॉजी तो इन सब के ऊपर ही आता है। आपको मैं बता दूं आपका साइकोलॉजी हिट करेगा अगर टेन परसेंट का जो कैपिटल है वो आप लूज़ करते हो पहले ट्रेड के अंदर, है ना। तो एक पॉइंट ये हो गया, दूसरा पॉइंट ये हो गया। तीसरा पॉइंट जो है वो है प्रिपरेशन। अगर आप ट्रेड सीख गए हो, पोजीशन साइजिंग ठीक है, तो आपको करनी है प्रिपरेशन। जैसे कि मैं हर वीडियो में बोलता हूँ, आपको एक दिन पहले ही लिखना है कि कल मैं इतना कमाऊँगा और कल मैं इतना गंवाऊँगा। और फिर से बोल रहा हूँ कि परमानेंट मार्कर से लिखना है कि कितना गंवाऊँगा, वो चीज़ बहुत ज़रूरी है क्योंकि मार्केट रोज़ खुल रहा है, तो मतलब ऐसा भाग नहीं रहा है। तो अगर आप एक ही दिन में सोचोगे मैं सब कुछ कर लूँ ना, तो आप लॉस ही करोगे अल्टीमेटली। दूसरी चीज़ ये है कि प्रिपरेशन जो सबसे बड़ा पार्ट इसलिए है ना, क्योंकि आपको पता है कि कल आपको करना क्या है। अगर आप आठ बजे, सात बजे, आज छः बजे उठ रहे हो, मार्केट में डायरेक्टली नौ बजे बैठ रहे हो, आपको पता ही नहीं है क्या करना है, आपके पास सेंटिमेंट्स ही नहीं है, आपका कोई स्ट्रेटजी ही नहीं है, कोई प्रिपरेशन ही नहीं है, आप कितना क्वांटिटी उठा रहे हो और मारे जा रहे हो, ट्रेड मारे जा रहे हो, तो उससे कुछ नहीं होगा, वो लॉस ही होगा अल्टीमेटली, बता रहा हूँ मैं। और कोई इसका चांस है ही नहीं, कितना भी सीख लो लॉस ही होगा। सबसे पहले पोजीशन साइजिंग ठीक करना है, उसके बाद प्रिपरेशन करना है कि कल मेरे को कितना है। आप हर ट्रेड में आपको पता होना चाहिए कि रिस्क कितना है मेरा। हाँ ठीक है, मैं पच्चीस क्वान्टिटी ले रहा हूँ, बीस तीस पॉइंट का स्टॉप लॉस है, हाँ ठीक है, साढ़े सात सौ का मैं लॉस ले रहा हूँ। अगर पचास क्वान्टिटी ले रहा हूँ, बीस पॉइंट, हाँ ठीक है, हज़ार का मैं लॉस ले रहा हूँ। और आपको रिस्क के साथ कंफर्टेबल होना पड़ेगा <clears throat> कि अगर आपके पास बीस हज़ार रुपये है तो ठीक है, अगर हज़ार रुपये का लॉस होता भी है <clears throat> तो आपको उतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं करेगा। वो जो लॉस है आपके माइंड में से चढ़ेगा नहीं कि हाँ ठीक है हज़ार का ही लॉस है, मैं रिकवर कर लूँगा ऐसे करके। तो प्रिपरेशन, पोजीशन साइजिंग, आपका एक्चुअल में स्ट्रेटजी के ऊपर काम करना, ये सब करने के पेपर ट्रेडिंग करो। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि नहीं मेरे को लॉस ही हो रहे हैं, कुछ भी कर रहा हूँ तो लॉस ही हो रहे हैं, तो पहले तो पूरे पैसे निकाल लो, पेपर ट्रेडिंग करो। पेपर ट्रेडिंग बिल्कुल करो, उसमें इमोशन नहीं रहते, मैं समझता हूँ, लेकिन एक्चुअली में आपको पता चलेगा कि किस किस कंडीशन में क्या क्या करना होता है, ठीक है। और मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ जो इस हफ्ते, इस आज ही मैं ये क्यों वीडियो डाल रहा हूँ, क्यों इतना लंबा हो जा रहा है, उसका रीज़न ये है कि फेस्टिवल के जो वीक्स होते हैं ना, वो ऐसे ही होते हैं घटिया, जैसा दिख रहा है सामने, साफ साफ देख रहे हो आप कि पूरी वॉलेटिलिटी है ऊपर से नीचे, कोई भी इसमें पैसा बना नहीं सकता। जैसे मैं खुद गवाया चार सौ रुपये, ठीक है, मैं तो एग्जिट, मैं तो शुरू साढ़े साढ़े दस बजे के करीब मैं बंद कर दिया। मैं बोला समझ गया कि यही वाला सीन चलने वाला है। मैं मार्केट को देख रहा था लेकिन मैं, मैंने ट्रेड नहीं किया था। और भी अगर आप आ, मतलब अगर इमोशंस पे कंट्रोल नहीं है तो <clears throat> किल स्विच ऑन कर सकते हो। zerodha में फीचर है कि आप अगर आपका लॉस हो गया आप किल स्विच ऑन कर सकते हो, तो बारह घंटे तक आप ट्रेड ही नहीं ले सकोगे। फिर जिस भी सेगमेंट पे आप ऑन करोगे उसमें आप ट्रेड ही नहीं ले सकोगे।
तो <clears throat> वही चीज़ है मैं आपको बता रहा हूँ, पूरे के पूरे पॉइंट्स में बता दिया। और अगर एकदम बिल्कुल भी मतलब और भी कुछ डाउट वगैरह है, मतलब मैं तो खुद सीख रहा हूँ, लेकिन क्योंकि मैं साल भर पूरे पैसे से लॉस किया हूँ, इस वजह से मैं आपको ज़्यादा अच्छे से, मैं ज़्यादा गलती किया हूँ, इस वजह से आपको बता पाऊँगा। मैं उतना ज़्यादा प्रॉफिट नहीं बनाया, लॉस ज़्यादा किया हूँ, इस वजह से मैं आपको बता पाऊँगा कि कहाँ पे गलती नहीं करनी है। तो वही चीज़ें, प्रिपरेशन बहुत ज़रूरी है। हाँ, कुछ कुछ चीज़ों को और बताऊँ, कल जैसे थर्सडे है, कल एक्सपायरी है, तो कल आपको किन से दूर रहना है पता है? जब तक आप सच में अच्छे ट्रेडर नहीं बन जाते तो आपको दूर रहना है पचास रुपये वाले स्ट्राइक प्राइस, पचास रुपये, साठ रुपये, बीस रुपये, तीस रुपये, ये सबसे दूर रहना है। क्योंकि अगर आप उसको उठाने लगोगे ना तो हैबिट बन जाएगी गंदी, क्योंकि सौ पॉइंट ही मार्केट मूव करेगा ना एक्सपायरी के दिन, तो आपका जो <clears throat> ऑप्शन है वो पचास रुपये से सौ हो जाएगा, वो ज़ीरो भी हो सकता है। तो सबसे ज़्यादा फंड खाली करने का यही सीन रहता है सब लोग का, मोस्टली मेरे साथ भी हुआ है। मैंने चार बार फंड खाली किया अपना इसी चक्कर में कि मैंने जाता था, मैं क्वांटिटी उठाता था कि मुझे दो रुपये मिलेगा तो एग्जिट हो जाएगा, मैं लॉस लॉस में मैं एग्जिट ही नहीं कर पाता था कि अरे भाई आएगा, वापस आएगा, वापस आएगा। तो ऐसा मत करना भाई, ठीक है। ऐसा कोई बुरी चीज़ नहीं है ट्रेडिंग, ऐसे रूमर्स फैले हुए हैं। मैं एक वीडियो और बनाने का सोचा हूँ, अभी उस पर थोड़ा सा काम चल रहा है। ये रूमर फैले हुए कि ट्रेडिंग भी बेकार है, ये वो सब sharemarket बेकार है, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप सच में पैसा कमाना चाहते हो तो टाइम देना पड़ेगा इसको, थोड़ा बहुत लॉस भी सहना पड़ेगा, उसकी फ़ीस है मार्केट की, उसके बाद ही आप इसमें दस रुपये भी बना पाओगे, जैसा कि मेरे साथ अभी हो रहा है। तो वही चीज़ है, सब कुछ करो, एक दिन में आप करोड़पति नहीं बन सकते, लेकिन एक दिन में डूब ज़रूर सकते हो। तो वही चीज़ है, आप समझ के चलो इस चीज़ को। बाकी जो भी होगा, आ, कल कभी मार्केट में कल ट्रेड करने वाला हूँ नहीं, मैं देखूंगा ज़रूर, लेकिन करने वाला हूँ क्योंकि वही वॉलेटिलिटी नाचेगी मेरे को लग रहा है। ये होली का सीज़न है, पूरा रंगे रंग बिखरे रहेगा भाई इसके ऊपर, लाल और हरा रंग ही बिखरेगा ऊपर नीचे। तो मैं नहीं करने वाला हूँ ट्रेड, हो सके तो करूँगा अगर वन वन वे रैली मिलेगी तब। कोई बुलिश कोई बियरिश कुछ पता ही नहीं चल रहा है, कहीं भी जा रहा है मार्केट, ऊपर जाता है नीचे जाता है, न्यूज़ पॉजिटिव रहती है जाता नेगेटिव है, इसलिए मैं नहीं कर रहा हूँ। हो सकता है कि और सबको हैप्पी होली, क्योंकि आ गई है होली भी, इस हिसाब से ही मैं ट्रेड लूँगा। थैंक यू गाइस इस वीडियो को देखने के लिए। मैं सोचा हूँ और भी अच्छे साइकोलॉजी पॉइंट्स के बारे में वीडियो बनाऊँगा। लॉस छोटे करने अपने को उसके हिसाब से, मेन बात मैं आपको बता दिया, छोटे लॉस करने। मेरा ये ये तीन सौ तीन सौ छियानवे रुपये का लॉस है, ये कोई बड़ी चीज़ नहीं है, है ना। कल का भी चार साढ़े चार पाँच हज़ार का लॉस कोई बड़ी चीज़ नहीं है, ठीक। मेन क्या है, जैसे ये वीक ही नहीं है पैसा बनाने का, अगर आप इसमें गवा दोगे ना, जैसे ये पूरा नाच रहा है, अगर आप देखो ये वन वीक देखो, ये आपके वन वीक का चार्ट है, ठीक है। तो अभी यहाँ पे मार्केट ऐसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रहा है, ये तोड़ेगा अगर इधर से तो अपने को अच्छी रैली मिलेगी। जैसे आप देखो ये वॉलेटिलिटी रहती है, फिर अच्छे खासे मूव आते हैं, फिर इधर वॉलेटिलिटी रहती है, ये अच्छे खासे मूव आते हैं। तो जहाँ पे नहीं बन सकता पैसा वहाँ पे छोटा सा नुकसान करना है, और या तो नहीं करना है ट्रेड, और जहाँ बन सकता है वहाँ बने रहना है प्रॉफिट के लिए। वहाँ अपने को ज़रूर प्रॉफिट, बहुत पोटेंशियल है मार्केट में, ज़रूर पैसा देगा, ऐसी कोई बात नहीं है।
एक एक दिन में करोड़ करोड़ भी निकलते हैं, लेकिन वो एक्सपीरियंस के हिसाब से होता है। तो वही चीज़ अपने को देखनी है, उस हिसाब से ही पैसा बनेगा। तो ठीक है गाइज़, मिलते हैं फिर कल। अगर ट्रेड होगा तो कल ज़रूर मैं वीडियो डालूंगा उस हिसाब से, मैं कल क्या ट्रेड लूँगा सब कुछ बताऊँगा, उसमें क्या क्या साइकोलॉजिकल पॉइंट्स जो हैं वो भी क्लियर करेंगे उसमें। Thank you.